गुड मॉनिंग क्लासिक्स देखे बच्छों आपके एकसरसाइज 1.7 तक कम्टीट हो चुके थे ठीक है अभी हम स्टार्ट करेंगे चेप्टर 2 होल लंबर ठीक है बच्छों यह होल लंबर क्या होता है यह पूरे चेप्टर का पहले हम डेफिनीशन जानेंगे कि यह डेफि धिच्छों होता हमारा नेचअर्ण अमःफिर यहना रमबर क्या होते हैं अम्हेंज यह हमारा सद्वह 1 तेरस चैनल यह हमारा कॉंटिनी चलता जाता है इसको हम बोलता है इंफनाइट मताब ऩूरी अगई होगा यह मताओग को इस ही जाता है लेकिन स्टार्टिंग पॉइंट होती है इसकी स्टार्टिंग पॉइंट होती है वन से 1234 और इसे क्लोज होने की कोई लिमिट नहीं है यह चलता जाता है सेपटल एंअ न से रिप्रिजंट करते हैं फहले बच्छो आपको इसका डइफ़। जाना जरूरी वहोगा उसके भाद ही एकशरसाइज पहेंगी का तो पहले हुम डेफ़। अच्छे से जान लेंगे, उसके बाद हम exercise पहते हैं, तो natural number को हम capital N से represent करते हैं, ठीक है, और यह starting point होती है, इसकी 1 से, और चलती है infinite तब, दूसरा होता है हमारा बच्चा whole number, whole number को हम भी present करते हैं, डबलू से, ठीक है, और यह start कहां से होती है, यह start होती है, 0 से, 0, 1, 2, 3, 4, और इसकी भी कोई limit नहीं होती है, यह भी चलती है, हमारी infinite तब, तो natural number और whole number में ज़्यादा फर्क नहीं होता है, natural number हमारा 1 से start होता है, और infinite तब जाता है, और whole number हमारा 0 से start होके, यह हमारा जाता है, infinite तब, ठीक है, थर्ड हम आते हैं बच्चों, इसके बाद देखी, producer of whole number, producer का मतलब होता है, एक पहले, इससे just पहले वाला number, मतलब minus 1, minus 1 करना होगा हमें, तो देखी, यह हमारा है, थर्ड वाला मैं बता रहा हूँ आपको, producer of whole number, मतलब हमको इसमें क्या करना होगा, 1 less करना होगा, जैसे कोई भी number देदे आजा आपको, 6, 6 का हमें producer बताना है, तो हम क्या करेंगे, इसमें से minus 1 कर लेंगे, मतलब हमारा मिल जाएगा answer 5, ठीक है, producer म प्लस 1 कर देते हैं, तो प्लस 1 कर देते हैं, तो हमारा सुसेसर निकल जाता है, और minus 1 कर देते हैं, तो producer, तो अगर हमें सुसेसर निकलना होगा, इसी 6 का अगर हमें सुसेसर निकलना होता, तो हम इसमें plus 1 कर देते हैं, और हमारा answer आजा 7, अगर producer निकलना होगा, तो minus 1 कर द यहां देखिए दिया हुआ है कुछ इग्जामपल भी दिये है राइट दे प्रोडियूसर और सुसेसर आफ 19 नाइंटीन का सुसेसर कैसे निकाला है नमबर लाइन ऐल नमबर को कैसे दिखाते नमबर लाइन क्या होता है यह मारा नमबर लाइन है एकला ट्रोकल है और स्केल में जो डिया होता है 123 चेल से 1 तरह सब टिकर लिजह एसको पिछने के बाद स्केल सभी इसको गया से टिकर लेंगे हैं is 123我想 से 10 तक हमने ख़िए फिरो ओंपर लाइन अब लिइन पे हम निम्बर को कैसे CRS करते हैं कि बór не जाता है फर्स्ट है हमारा सब्ट्रेक्शन ऑफ नम्बर लाइन नम्बर लाइन पर गर हमें सब्ट्रेक्शन दिखाना होगा तो सब्ट्रेक्शन दिखाने के लिए हम क्या करेंगे फर्स्ट कोस्चन देखें दिया हमारा 8-6 8-6 तो हमने क्या किया यह हमने number line पहले बना लिया number line पहले हमने लिख लिया 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 इस तरह से हमने इसको हम आगे भी continue कर सकते थे लेकिन हमें 8 में से ही 6 को minus करना था इसलिए हमने 8 के आगे हमने number यह नहीं लिखा अगर हम चाहते तो 8 के आगे हम number लिख सकते थे 8-6, 8-6 में हमने क्या किया 8 तक हमने यह ले लिया और इसमें से minus कितना करना है 6, तो हमने 6 इसमें से minus कर दिया 1, 2, 3, 4, 5, 6 ठीक है बच्चों 8-6 था, 8 से start करना था और minus 6 करने के लिए 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 पे हम आके stop होगे 6 jump हमने opposite में लगा लिए तो answer हमारा आ गया 2, ठीक है यह answer होगे हमारा 2 8-6 is equal to 2 तो यह हमने इस तरह से इसको number line पे दिखा दिया यह हमारा होगया subtraction ठीक है, subtraction में हम क्या करेंगे left side में इस तरह से jump करते चलेंगे अब बारी आती है multiplication multiplication में हम कैसे करते है जैसे अगर हमें multiply करना हो 3 multiply 4 तो हमने यहाँ पे number line पे number so कर दिया 0, 1, 2, 3, 4 इस तरह से हमने number दिखा दिया 3 multiply 4 है तो हमें start करेंगे 0 से और 3, 3 का jump लगाएंगे ठीक है, 3, 3 के कितने jump लगाने है 4 अगर यहाँ पे 4 होता तो 4, 4 का jump लगाते है यहाँ पे 3 multiply 4 है इसका मतलब हमें 3 का jump लगाना है 3, 3 का jump लगाना है 4 पहला jump देखिए 3, 2, 3 3, 2, 6, 3, 3, 9 4, 10 इस तरह से 3, 3 का jump लगाना है 1, 2, 3, पहला jump 1, 2, 3 2, 2, 1, 2, 3 3, 2, 3, 1, 2, 3 4 गया है तो 3, 3 के हमने टोटल 4 jump लगाने तो answer आजाएगा हमारा 12 यह होगा हमारा number line multiplication होगा number line पे और यह subtraction होगा हमारा number line पे ठीक है बच्चों अब देखिए आप write the whole number between इनके पीछ का whole number कैसे निकालते हैं इनके बीच का whole number निकालने के लिए 38734 है इसके आगे का number आएगा 38735, 38736, 38737 इस तरह से आगे continue करते करते हमें कहां तक जाना है 38742 यह जो है इसके एक पहले ही तक हमें रूख जाना है 38741 इनके बीच का ही क्यों लिखना था तो 34 था तो इस्टार्ट हुआ था 35 से और 42 था लास्ट में तो हमारा 41 लास्ट हमारा इसके पहले तक हम रूख गए तो यह इसके बीच के सारे नमबर आ गए इसी तरह से बच्चों हमारा यह भी यह कोशन ठीक है देखे बच्चों यहां पर हमें कंपेर करना है साइन लगाना है ग्रेटर लॉस ग्रेटर देन लेस तेन यह हमें यहां पर कंपेर करने है ठीक है कौन सा बड़ा है कौन सा चोटा है 507 और यह 507 तो देखे बच्चों इसमें हमारे 507 और 570 दो नमबर दीगे हैं तो 507 और जो लेस 507 जो है वो लेस हमारा 517 से ठीक है 507 हमारा चोटा दिख रहा है कौश्चन पूछा गया है कि कौन सा हमारा लेफ्ट साइड में होगा ठीक है बच्चों लेफ्ट साइड मतला 507 और 517 में लेफ्ट साइड में कौन सा होगा नमबर लाइन पर तो अगर हम नमबर लाइन बनाते हैं जैसे देखे नमबर लाइन अमारा यह नमबर लाइन है जैसे यह 2 है और यह 3 है तो जो 2 है वो क्या हमारा लेफ्ट में है और जो 3 है बड़ा वाला नंबर वो क्या हमारा राइट में दो नंबर को जब हम कंपेर करते हैं जैसे में दे दिया गया 2 3 को कंपेर करके बताए यह कौन सा लेफ्ट है कौन सा राइट है तो जो नंबर 507 जो है वह चोटा है 507 जो है 517 जो होगा वह हमारा लेफ्ट में होगा किसके 517 ठीक है तो इस तरह से हमारा देखें 517 जो है यह हमारा बड़ा है इसी तरह से इधर भी और कोश्चन है ठीक है यह एक्जाम्पल आप सारा कंप्लीट कर लिजेगा यहां तक देख लिए तक है एक्जाम्पल कंप्लीट करके रखेगा अब हम स्टार्ट करेंगे एक्सरसाइज 2.1 से यह सारे जितने भी डेफिनीशन हमने पता है पहला कौं स्टार्ट डेफिनीशन था नेचुरल नंबर लाइन पर कौन सा नंबर लेफ्ट में होगा कौन सा राइड में होगा इतने को आप पहले अच्छे से डिफिनीशन को पूरा अच्छे से डिवीजन कर लेंगे इसके बाद हम नेक्स्ट क्लास में एक्सरसाइज 2.1 हम कॉंटिन्यू करेंगे ठीक है बच्छों आप इसकी स्क्रीन सॉट ले लेजिए इसकी स्क्रीन सॉट आप ले ले एक बार मौनिक स्क्रीन सॉट आप आप जैए एक देखिए बच्छो एडीशन भी होता है एडीशन ऑन दा नमबर लाइन है एडीशन भी वैसे यह जैसे सब्ट्रेक्शन है 3 प्लस 4 तो हम कहां से स्टार्ट करेंगे 3 से स्टार्ट करेंगे 1 2 3 4 4 जंप हम राइट साइड में लगाएंगे ठीक है सब्ट्रेक्शन में हम क्या करते थे सब्ट्रेक्शन में हम जो जंप लगाते थे वह हम लेफ्ट साइड में 8-6 तो हम 8 से स्टार्ट करते थे और लेफ्ट साइड में जंप लगाते थे 6 और एडीशन में इसका फोजित होता है एडीशन में क्या होता है 3 प्लस 4 है तो हम 3 से स इसकी भी स्कीन सोट ले लिजा आप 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 है जितने भी डेफिनीशन है इसको आप कॉपी में अच्छे से करना है पहले ठीक है चेप्टर डालके पहले यह डेफिनीशन जितने भी दिये हैं जितना भी मैंने समझाया नंबर लाएन आगे होल लंबर नेचुरल लंबर यह पूरा डेफिनीशन आप कॉम्प्लीट कर लेंगे कॉपी में उसके बाद ही हमें एक्सरसाइज आगे करना है ठीक है बच्छों पूरी डेफिनीशन कॉम्प्लीट हो जाने चाहिए ओके थैंक्